हेलो गाइस, आज हम बनाएँगे मटर की कचौरी। मटर की कचौरी बनाने के लिए हमने एक मिर्च और कुछ मटर के, एक कटोरी मटर के दाने लिए हैं, उनको अच्छे से धो लेंगे हम और साफ़ कर लेंगे और उनको हम एक मिक्सी के जार में डाल के पीस लेंगे। हरी मिर्च भी साथ में पीस लेंगे। ये हम थोड़ा सा पानी डाल के इसको पीस लेते हैं। ये हमने पीस लिया है और अब हम परात में दो कटोरी के करीब आटा ले लेंगे। हमने ये आटा ले लिया है। अब हम इसमें मिक्सी में जो हमने मटर पीसी थी वो हम आटे में मिला देंगे। ये हमने अच्छे से मिला दिए हैं। मटर, पिसी हुई मटर हमने डाल दी है और अब इसमें हरा धनिया डाल देंगे और उसमें हम थोड़ी सी क्रश करके अजवाइन भी डाल देंगे। इससे हमारा फ्लेवर पूरियों में बहुत अच्छा आएगा। थोड़ी सी लाल मिर्च डाल देते हैं, थोड़ा सा नमक स्वाद अनुसार डाल देते हैं, थोड़ा सा धनिया पाउडर डाल देते हैं, थोड़ा सा हल्दी पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला डाल देते हैं। ये सब डाल के हम अच्छे से हाथ से इनको गूँथ लेंगे, मिक्स कर लेंगे इसको सामान को। ये हमने अच्छे से मिक्स किया है। फिर हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसको डो बनाएँगे इसका। इसका हम एक स्मूथ डो बना के तैयार कर लेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी ही डालेंगे, एकदम से पतला नहीं करेंगे, नहीं तो हमारा आटा ज़्यादा पतला हो जाएगा। ये देखिए हमारा आटा थोड़ा सख्त होना चाहिए, जैसे हम पूरियों के लिए लगाते हैं। ऐसे ही हमने आटा लगा लिया है और हमारे हाथ में आटा ना चिपके इसके लिए हम थोड़ा सा तेल लगा देते हैं आटे पे और उसको अच्छे से मिक्स कर देते हैं। हम अच्छे से मसल लेते हैं आटे को। ये मसल लिया हमने, आटा बन के हमारा तैयार हो गया है। अब हम इसमें थोड़ा सा आटा लेंगे और इसकी हम लोइयाँ बना के तैयार कर लेंगे। ये हमने लोई बना के तैयार कर ली है। ऐसे ही हम दूसरी लोई भी बना के तैयार कर लेते हैं। मटर की कचौरी खाने में बहुत ही खस्ता लगती हैं, बहुत ही स्वादिष्ट लगती हैं और ऐसी ही हम सारी लोइयों को बना लेंगे। ये हमने लोइयाँ बना के तैयार कर ली हैं। अब हम इसको बेलेंगे। जब तक हमारा तेल कढ़ाई में गर्म हो रहा है तब तक हम पूरियाँ बेल के तैयार कर लेते हैं। सारी पूरियों को हम बेल लेंगे। हमने एक लोई ली और उसको बेल लिया है और थोड़ा सा तेल लगा लिया है कि वो चिपके ना। अगर वो चिपकता है फिर से तो हम दोबारा से तेल लगा लेंगे, उसको बेलेंगे। ऐसी हमने दूसरी पूरी ले ली है, उसको भी हम बेल लेंगे। ये लोई लेके हमने दूसरी पूरी भी बेल ली है। हम पूरी के बराबर ही इसको बड़ा बनाएँगे।
और थोड़ा मोटा रखेंगे। अब ये हमारा तेल गरम हो गया, हम चेक कर लेते हैं। थोड़ा सा आटा डाल के हमने देख लिया है तो आटा हमारा ऊपर आ गया है तो हमारा ये तेल अच्छे से गर्म हो गया है। अब हम इसमें पूरी डाल देंगे। हमने ये कचौरी डाल दी है इसमें, अब इसको हम अच्छे से तलेंगे। जैसे ये ऊपर आ जाएगी वैसे ही हम कलछी से दबा के इसको फुलाने की को फुलाएँगे इसको। ये दबाने से धीरे धीरे फूलने लगी है, देखिए ये फूल गई है और और करारी भी हो गई है, गोल्डन ब्राउन भी हो गई है। हम इसको निकाल लेते हैं। ऐसे ही हम दूसरी पूरी को भी तल लेते हैं। हमने डाल दी है। अगर आपको ज़्यादा करारी बनानी है तो आप आँच को लो मीडियम रखें और ज़्यादा थोड़ा नरम बनानी है तो आँच को थोड़ा हाई हाई मीडियम रखें और तब उसको तलें तो वो नरम बनेंगी। ऐसी हमने दूसरी पूरी भी डाल दी है। इसको हम अलटते पलटते सेकते, सेक लेंगे और जब तक ये फूल फूल के तैयार हो गई है, ऐसी हम दूसरी पूरी को भी सेक लेंगे। ये हमारी सिक रही है, हमने नीचे वाली भी डाल के सेक लिया है। हम इसको भी पलट देंगे, इतने ये सिकेगी, इतने हम दूसरी पूरी को भी सेक लेंगे। ये हमारी सिक्के तैयार हो गई हैं, देखिए कितनी अच्छी फूली फूली बनी है पूरियाँ, कचौरियाँ हमारी। और ये देखिए दूसरी पूरी, तीसरी पूरी भी बन गई है। और ऐसी हमने बाकी पूरी भी ऐसी ही तलने लेंगे। हम ऐसी बाकी पूरी तल लेंगे। और अब इसको हम आलू की सब्ज़ी के साथ, आलू गोभी की सब्ज़ी के साथ सुबह की नाश्ते में या शाम को, शाम के समय डिनर में आप बना के खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगती हैं। किसी भी समय आप बनाइए, बहुत ही अच्छी बनती है फूली फूली। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.